सभी teacher को एक लाइन में खड़ा कर देते हैं और खड़ा करने के बाद उन teacher की पहचान पत्र पूछी जाती है, देखी जाती है, वहां चेक किया जाता है। जितने लोग हैं वहां पर, जितने शिक्षक हैं, वो सभी आतंकवादी उनका पहचान पत्र देखते हैं और पहचान पत्र देखने के बाद जितने मुस्लिम शिक्षक हैं उनको एक किनारे कर देते हैं, जिनमें से दो शिक्षक, जिनमें से एक हिंदू है और दूसरी सिख है। जो सिख है उसका नाम है सुपिंदर कौर और जो हिंदू है उसका नाम है दीपक चंद। इन दो शिक्षकों को, एक महिला है और एक पुरुष है, इन दोनों शिक्षकों को गोलियों से भून दिया जाता है। किनके द्वारा? मुस्लिम आतंकियों के द्वारा। हम खुलकर बोल रहे हैं मुस्लिम आतंकी, क्योंकि हमें किसी से डरने की आवश्यकता नहीं है, हमें फटती ना है किसी से हमारी, समझ रहे हो? क्योंकि जो आतंकी थे वहां पर वो मुस्लिम आतंकी थे, तो हम खुलकर बोल रहे हैं वहां मुस्लिम आतंकियों ने मारा उन दोनों को। और बहुत से लोग बोलेंगे, बहुत से लोग आए दिन कहते रहते हैं ना कि आतंकवाद का कोई धर्म नहीं होता। बिल्कुल नहीं होता, आतंकवाद का मजहब होता है भाई साहब, हम खुलकर बोल रहे हैं आतंकवाद का मजहब होता है, क्योंकि लोगों की फटती होगी कहने में, हमारी नहीं फटती है, हम खुलकर बोलते हैं। ये ताकत है हमारी, ये क्षमता है और इसीलिए हम जाने जाते हैं। ये बेबाक अंदाज में जो हम बोलते हैं इसीलिए तो हम जाने जाते हैं। लोग खुलकर बोलते हैं कि कहते हैं कि Dubey Ji हैं जो खुलकर बोलते हैं बिना डरे, समझ रहे हो? ये क्षमता नहीं है तुम्हारी। और जितने लोग वीडियो को देख रहे हैं, अगर इस वीडियो को शेयर नहीं करते हो तुम, तो चुल्लू भर पानी में डूब के मर जाना चाहिए तुम्हें। अगर हम खुलकर बोल रहे हैं। वहां पर मुस्लिम आतंकी पहुंचते हैं और पहुंचने के बाद सारे मुस्लिम शिक्षक को एक किनारे कर देते हैं और दो शिक्षक, जिसमें से एक सुपिंदर कौर है जो महिला है, उनको गोली मार देते हैं और दूसरा दीपक चंद है उसको गोली मार देते हैं। और एक महिला एक शिक्षक है, दोनों को वहां पर पकड़कर गोली मार देते हैं और उनकी हत्या कर देते हैं। किस वजह से? सिर्फ इस वजह से कि श्रीनगर ईदगाह के इलाके में मुस्लिम बाहुल्य क्षेत्र में यह स्कूल है जिसका नाम government higher second government boys higher secondary school है। और उसमें से हिंदू शिक्षक और ये सिख शिक्षक कैसे पढ़ा रहे हैं भाई? मुस्लिम बाहुल्य क्षेत्र में मुस्लिम शिक्षक ही होने चाहिए। इस चीजों को फॉलो करने के लिए और इसको लागू करने के लिए वो लोग क्या करते हैं कि एक हिंदू शिक्षक और एक मुस्लिम शिक्षक, माफ कीजिएगा, एक हिंदू शिक्षक और एक सिख शिक्षक, दोनों को मार देते हैं। और सिर्फ इस वजह से मारी जाती है क्योंकि वो मुस्लिम बाहुल्य क्षेत्र है और उस क्षेत्र में हिंदू शिक्षक पढ़ाने जाते हैं। और बहुत से लोग हमें गलत बोलेंगे, हमारा विरोध करेंगे कि हमने ऐसा खुलकर क्यों बोल दिया भाई कि वहां पे मुस्लिम आतंकी गए थे। तो हम एक ही बात आपसे पूछना चाहते हैं भैया, और एक ही बात आपसे कहना चाहते हैं कि नीम जैसा कड़वा चलेगा, लेकिन हिंदू होकर हिंदुत्व को गाली देने वाला और हिंदू होकर हिंदुत्व का विरोध करने वाला भड़वा नहीं चलेगा। एक बार फिर ध्यान से सुन लीजिए कि नीम जैसा कड़वा चलेगा, मगर हिंदू होकर और हिंदुत्व को गाली देने वाला और हिंदुत्व का विरोध करने वाला भड़वा नहीं चलेगा। क्योंकि भड़वागिरी आप अपने घर में रखिए और अपने अंदाज में रखिए, जहां आप रहते हैं वहां ही फैलाइए ये भड़वागिरी, हमारे सामने मत फैलाइए, क्योंकि हम सनातनी हैं और हिंदू हैं और वही रहेंगे। उन लोगों ने धर्म पूछकर और उनके सीने में गोलियां उतार दी, और फिर भी कुछ लोग, मतलब फिर भी कुछ लोग आतंकवाद की मजहब ढूंढते हैं, आतंकवाद का धर्म पूछ रहे हैं। क्लियर हो गया, इससे ज्यादा पूछने की आवश्यकता क्या है? क्या आतंकियों ने पूछा कि तुम ब्राह्मण हो? नहीं पूछा। क्या आतंकियों ने पूछा कि तुम सिख हो? नहीं पूछा। क्या आतंकियों ने पूछा तुम दलित हो? नहीं पूछा। क्या आतंकियों ने यह पूछा कि तुम पिछड़ी हो? नहीं पूछा। आतंकियों ने पूछा कि तुम दलित हो? नहीं पूछा। क्या आतंकियों ने पूछा कि तुम सिख हो कि नहीं हो? नहीं पूछा। क्या आतंकियों ने पूछा कि तुम जैन हो या नहीं हो? क्या आतंकियों ने पूछा कि तुम बौद्ध हो या नहीं हो? बिल्कुल नहीं पूछा, क्योंकि इन चीजों से आतंकियों को कोई मतलब नहीं था। क्या आतंकियों ने पूछा कि तुम किस संगठन से हो? आरएसएस से हो, बजरंग दल से हो, वीएचपी से हो, हिंदू पुत्र से हो या खूंखार टीम से हो? आतंकियों ने पूछा? नहीं पूछा। आतंकियों ने पूछा कि तुम सेकुलर हो कि नहीं हो? नहीं पूछा। आतंकियों ने सिर्फ एक ही चीज पूछा कि क्या तुम गैर मुस्लिम हो? अगर तुम गैर मुस्लिम हो तो तुम्हारे लिए एक ही चीज है, वो हमारे बंदूक में रखी हुई गोली है, और इस गोली को खाओ और सीधा ऊपर जाओ, क्योंकि दूसरी कोई जगह नहीं है। बंदूक में जो रखी है गोली, उस गोली को खाओ और सीधा ऊपर जाओ, सीधा ही टिकट।